अस्सलाम वालेकुम। चलिए आज की इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और समझते हैं उर्दू का अगला चैप्टर, चैप्टर नंबर 24, जिसका नाम है Zahre ishq. ये एक मसनवी है। अब बात आती है कि masnawi kise kahte hain। तो देखिए, मसनवी जो लफ्ज़ है ना, वो अरबी लफ्ज़ से आया है, जिसका मतलब होता है दो दो किया हुआ। यानी कि मसनवी में दो दो मिसरे होते हैं, एक लाइन में दो मिसरे, दूसरे लाइन में दो मिसरे, तीसरे लाइन में दो मिसरे, मतलब हर बार दो दो मिसरे रहता है। और जितने भी मिसरे का पेयर लगा रहता है, जोड़ा लगा रहता है, वो मिसरा एक दूसरे के हम काफिया होते हैं। इसका मतलब क्या हुआ मैं आप लोगों को समझाती हूँ। इमेज में देखिए, आप लोगों को इमेज शो हो रहा है, एक आप लोगों को मसनवी शो हो रहा है, यही वाला मसनवी Zahre ishq, ठीक है। इस मसनवी में आप लोग देखिए कि एक लाइन में दो मिसरे देख रहे होंगे, फिर दूसरे लाइन में दो मिसरे हैं, तीसरे लाइन में भी दो मिसरे हैं, मतलब आधा आधा कर दिया गया है, आधा आधा। चौथे लाइन में भी दो मिसरे, इस तरह कर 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 दो दो मिसरे हैं। एक मिसरा आप लोगों के राइट हैंड की तरफ, दूसरा मिसरा आप लोगों के लेफ्ट हैंड की तरफ, ठीक है। तो ये दो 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 कर कर मिसरा बनाया जाता है और इसी को बोला जाता है मसनवी। और एक लाइन के जितने भी मिसरे होते हैं, यानी कि दो मिसरे जो होते हैं ना, वो एक दूसरे के हम काफिया होते हैं। देखिए कैसे, जैसे कि पहले लाइन का पहला मिसरा क्या है, एक किस्सा अजीब लिखता हूँ, ये पहले लाइन का पहला मिसरा है, ठीक है। और लास्ट में क्या आ रहा है, हूँ आ रहा है। फिर पहले लाइन का दूसरा मिसरा देखिए, दास्तान गरीब लिखता हूँ, इसके लास्ट में भी क्या आ रहा है, हूँ आ रहा है। ये पहले लाइन का दूसरा मिसरा है, यानी कि दोनों मिसरे के लास्ट में हूँ हूँ, प्रोनाउंसिएशन एक आ रहा है। इसी को बोला जाता है हम काफिया। ये एक दूसरे के समान है, हम काफिया है, ठीक है। इसी तरह दूसरे लाइन के पहले मिसरे को देखिए, ताज़ा इस तरह की हकायत है, ठीक है। लास्ट में क्या आ रहा है, है। फिर सुनने वालों को जिससे हैरत है, इसके भी लास्ट में क्या आ रहा है, यानी कि ये दोनों मिसरे के लास्ट में है है आ रहा है। जिस मोहल्ले में था हमारा घर, वहीं रहता था एक सौदागर, लास्ट में घर फिर घर, इसी को बोला जाता है हम काफिया, ठीक है। तो masnawi kise kahte hain, तो मसनवी मतलब एक तरीके से कविता का ही एक कैटेगरी है। जिस तरह शेर व शायरी लिखा जाता है, कविता लिखा जाता है, बिल्कुल उसी तरह मसनवी को भी लिखा जाता है। बस उसमें दो दो कर कर मिसरे होते हैं और हर मिसरे, हर एक लाइन के हर मिसरे क्या होते हैं, हम काफिया होते हैं। क्लियर हो गई बात, masnawi kise kahte hain, ये हो गया क्लियर। अब ये भी चैप्टर एक मसनवी है और इस चैप्टर यानी कि इस मसनवी के जो मुसन्निफ़ हैं, लिखने वाले हैं, वो है Shauq Lakhnavi. यानी कि इस Zahre ishq जो मसनवी है, इसके राइटर कौन है, Shauq Lakhnavi. इनका जो रियल नेम है ना, वो है तसद्दुक हुसैन ख़ान। इनका रियल नेम तसद्दुक हुसैन ख़ान, लेकिन इन मशहूर किससे हो गए, Shauq Lakhnavi से। क्यों? क्योंकि ये इनका तखल्लुस था शौक, शौक, ठीक है, यानी कि अपने शेर में जो नाम इस्तेमाल करते थे वो शौक़ इस्तेमाल करते थे, इनका तखल्लुस शौक़ था। और उसके बाद से इनकी पैदाइश हुई थी सत्रह सौ तिरासी ईस्वी में लखनऊ में। तो शौक़ प्लस लखनऊ क्या हो गया, Shauq Lakhnavi इनके नाम से, मतलब Shauq Lakhnavi के नाम से मशहूर हो गए। इनका रियल नाम अलग है, Shauq Lakhnavi के नाम से मशहूर हो गए। आगे देखिए इनके वालिद का नाम क्या है, आगा अली खां, जो तबीब थे, यानी कि डॉक्टर थे। पहले के ज़माने में क्या बोला जाता था, हकीम, हकीम थे। तबाबत का ख़ानदानी पेशा था, यानी कि मेडिसिन्स बेचना, डॉक्टरी करना, ठीक है, ये उन लोगों का ख़ानदानी पेशा था इनका। मिर्ज़ा शौक़ ने शायरी की इब्तिदा गज़ल से की और मसनवी निगार की हैसियत से मारूफ़ हो गए। इन्होंने जो शायरी की शुरुआत की थी वो गज़ल से की थी, गज़ल, ठीक है। देखिए आप लोग सोच रहे होंगे कि गज़ल तो अलग है, शायरी अलग है। देखिए जितने भी होते हैं ना, नज़्म, गज़ल, गीत, दोहा, मसनवी, मरसिया, ये सब क्या है, शायरी का ही अंग है। जिस तरह हम लोगों के शरीर में अलग अलग पार्ट होते हैं, बिल्कुल उसी तरह जो शायरी होता है ना, उसके, उसका एक पार्ट गज़ल है, नज़्म है, गीत है, दोहा है, मसनवी है, मरसिया, ये सब क्या है, शायरी का एक अंग है, पार्ट है, ठीक है। तो गज़ल की एक तरीके का किसका पार्ट है, शायरी का पार्ट है। तो इन्होंने शायरी की शुरुआत गज़ल से की थी और उसके बाद इन्होंने मसनवी लिखना स्टार्ट कर दिया और मसनवी में फेमस हो गए, यानी कि मसनवी निगार की हैसियत से वो मारूफ हो गए, ठीक है। इनकी तीन मसनवी जो आप लोगों के बुक में दिया गया है, पहला तो Zahre ishq जो आप लोगों को पढ़ना है, दूसरा है बहार इश्क, तीसरा है फ़रेब इश्क, ठीक है। इनका इंतकाल हुआ था अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी को लखनऊ में। हो गई क्लियर बात Shauq Lakhnavi के बारे में पूरा डिटेल्स, इसको याद रखिएगा, एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है। अब चलिए ज़रा Zahre ishq मसनवी को हम लोग समझ लेते हैं। मैं आप लोगों को इसी तरह ज़ुबानी ही बता दे रही हूँ बिना बुक को देखे, ठीक है, क्योंकि अगर मैं बुक को पढ़कर एक एक लाइन आप लोगों को तशरीह करूँ, समझाऊँ तो बहुत ज़्यादा, क्योंकि ये बहुत लंबा मसनवी है, बहुत लंबा वीडियो बन जाएगा। इसीलिए मैं आप लोगों को शॉर्टकट में और बेहतर तरीके से आप लोगों को अपने ज़ुबान से ही तशरीह कर दे रही हूँ, खुलासा कर दे रही हूँ और बहुत बेहतर तरीके से आप लोगों को समझ में आएगा। इस Zahre ishq मसनवी में ना Shauq Lakhnavi एक गरीब की दास्तान बता रहे हैं, मतलब गरीब की कहानी बता रहे हैं। वो बोल रहे हैं Shauq Lakhnavi कि जिस मोहल्ले में मैं रहता था उसी मोहल्ले में एक सौदागर रहता था, बिल्कुल मेरे घर के पास में, ठीक है। वो सौदागर बहुत ही ज़्यादा मतलब पैसे वाला था, उसके पास बहुत ज़्यादा माल वज़र था, ठीक है। उसको सभी गांव के लोग इज़्ज़त दिया करते थे, उसका ख़ानदान बहुत बड़ा ख़ानदान था, उसके मतलब घर में किसी भी चीज़ की कमी नहीं थी, किसी चीज़ का गम नहीं था, ठीक है। और उसी सौदागर की एक बेटी थी जो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत थी, मतलब वो एक खूबसूरती की मिसाल थी। इतना ज़्यादा वो खूबसूरत थी, इतना ज़्यादा खूबसूरत थी कि जन्नत के हूरे भी देखकर शर्मा जाए, इतना खूबसूरत थी। उसकी आंखें हिरणों की आंखों की तरह, मतलब हिरने की आंखें भी फीकी पड़ जाए, इतना खूबसूरत थी, चाल ढाल, उसकी आवाज़, हर एक एक चीज़, यहाँ तक कि वो पढ़ने में भी दिलचस्पी रखती थी, शेर व शायरी भी किया करती थी, मतलब हर एक एक तरीके से वो खूबसूरत थी, लाखों में एक थी, इस दुनिया में वो एक थी, बहुत ज़्यादा खूबसूरत। और इसीलिए उसके माँ बाप जो है ना उसकी तरफ देखा भी नहीं करते थे कि अगर देख लेंगे तो नज़र मत लग जाए माँ बाप की अपनी बेटी को। मतलब वो सादा कपड़ा भी पहनती थी ना तो वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगती थी, यहाँ तक कि उसकी आंखों से एक तरीके का नूर झलकता था जिसको देखकर उसकी माँ को दिल को बहुत ज़्यादा सुकून आता था। मतलब दुनिया में एक थी वो खूबसूरत लड़की। तो एक दिन हुआ क्या, एक दिन शाम को बहुत तेज़ मतलब बारिश आ गया, मतलब चारों तरफ अंधेरा, बादल छा गया, चारों तरफ अंधेरा, और बारिश पूरी तरीके से धमाकेदार हुआ और बारिश हो गया। उसके बाद फिर से बादल साफ़ हो गया। बादल साफ़ होने के बाद इंद्रधनुष निकल गया। इसे देखकर Shauq Lakhnavi बहुत घबरा गए थे। वो छत पर गए सैर करने के लिए, टहलने के लिए। Shauq Lakhnavi टहल रहे थे, ठीक है। टहलते टहलते उनकी नज़र ना सामने वाले छत पर गई और उन्होंने देखा वही सौदागर की लड़की बैठी हुई है अपने सहेलियों के साथ, और इत, मतलब इतनी खूबसूरत थी कि Shauq Lakhnavi का तो दिल का हाल पूछो मत, ठीक है। देख रहे थे कि जितनी भी सहेलियां हैं वो एक एक कर कर छत पर से नीचे चली जा रही थी। जब अके मतलब वो लड़की अकेले बच गई, सारी सहेलियां उसकी चली गई नीचे, वो अकेले उस इंद्रधनुष को देख रही थी, मतलब वो लड़की अकेले बच गई और ये भी अकेले अपने छत पर थे, वो भी अपने छत पर अकेली थी। तो क्या हुआ, नज़रें चार हुआ, मतलब Shauq Lakhnavi का भी नज़र और उस लड़की का भी नज़र एक दूसरे से मिला। और उस वक्त मतलब Shauq Lakhnavi के दिल से जो आह निकला, पूछिए मत, उनका दिल का हाल मत पूछिए, ठीक है। और वो मतलब Shauq Lakhnavi अपने आप पर काबू नहीं कर पा रहे थे, मतलब वो कितनी खूबसूरत थी, ठीक है, वो उसको देखते ही जा रहे थे, देखते ही जा रहे थे। और इनके दिमाग में ये भी नहीं आ रहा था कि इशारा कर कर उसे बुला लूँ पास, लेकिन ये भी नहीं, बस देखते ही जा रहे थे, देखने ही जा रहे थे। और वो लड़की भी देख रही थी और लड़की इंद्रधनुष को भी देख रही थी, ठीक है, मज़ा ले रही थी। तो हुआ क्या, देखते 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 शाम हो गई। शाम होने के बाद जो उस लड़की की कनीज़ आई, उसकी नौकरानी आई और बोली कि अम्मा जान आपको बुला रही हैं। तो फिर लड़की अपनी अम्मा जान नीचे चली गई। फिर यहीं पर आप लोगों का ये जो है मरसिया सॉरी मसनवी ये कंप्लीट हो गया। बस ज़्यादा कुछ नहीं है, छोटा सा इसी चीज़ को ना लंबा चौड़ा कर कर वो लिखे हैं म, ये मसनवी में, ठीक है। शाम हो गया, वो लड़की चली गई और ये खड़े के खड़े ही रह गए और कुछ नहीं हो गया, आधा अधूरा कहानी है, ठीक है। Zahre ishq, इसी के साथ आप लोगों का ये मसनवी कंप्लीट होता है। अब इसके क्वेश्चन आंसर की तरफ चलते हैं, ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है और कुछ नहीं है। ये हो गया खुलासा आप लोगों का, और कुछ नहीं इसमें। ये आप लोग समझ गए ना इस कहानी को, बस आप लोग लिख देंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं इसके क्वेश्चन आंसर की तरफ। मारूजी सवाल आते हैं, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। सबसे पहला सवाल देखिए, मिर्ज़ा शौक़ का असल नाम क्या था? मिर्ज़ा शौक़ का असल नाम, रियल नेम तसद्दुक हुसैन ख़ान था। तो कितना नंबर ऑप्शन में है? ऑप्शन नंबर बी, बे में लगा दीजिएगा, ठीक है। दूसरा सवाल है, मिर्ज़ा शौक़ की सन पैदाइश क्या है? मिर्ज़ा शौक़ का कब पैदा हुए? तो सत्रह सौ तिरासी ईस्वी में। कितना नंबर ऑप्शन में है? ऑप्शन नंबर डी, दाल में सत्रह सौ तिरासी। तीसरा सवाल है, मिर्ज़ा शौक़ का ख़ानदानी पेशा क्या था? तो तबाबत का, ऑप्शन नंबर बी लगा दीजिएगा। चार नंबर सवाल है, मिर्ज़ा शौक़ का इंतकाल कब हुआ? तो मिर्ज़ा शौक़ का इंतकाल हुआ था अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी में, ऑप्शन नंबर ए अठारह सौ इकहत्तर। पाँच नंबर सवाल है, मिर्ज़ा शौक़ की मसनवी का नाम बताइए। तो मसनवी में आप लोगों को बताती हूँ, इन तीनों में से कोई एक दिख रहा है आप लोगों को इसमें? ऑप्शन नंबर सी में फ़रेब इश्क दिख रहा है, तो ऑप्शन नंबर सी लगा दीजिएगा, ठीक है। अब बात आती है मुख्तसर सवालात की, यानी कि लघु उत्तरीय प्रश्न की। सबसे पहला सवाल है, ज़ेर निसाब नज़्म शायरी के किस सिन्फ़ से ताल्लुक़ रखती है? मतलब जो आप लोगों का ये Zahre ishq नज़्म है, ये शायरी के किस सिन्फ़ से, किस कैटेगरी से ये ताल्लुक़ रखती है, किस कैटेगरी से है ये? तो मैं आप लोगों को ऑलरेडी बताई ये मसनवी है, तो आप लोग कैसे लिखेंगे? ज़ेर निसाब नज़्म शायरी के सिन्फ़ मसनवी से ताल्लुक़ रखती है, क्योंकि ये मसनवी है, ठीक है। दूसरा सवाल है, सिन्फ़ मसनवी से अपनी वाकफ़ियत का इजहार कीजिए। masnawi kise kahte hain आप लोगों को बताना है, तो मैं ऑलरेडी आप लोगों को बता चुकी हूँ masnawi kise kahte hain, अब आप लोग खुद से लिखेंगे। तीसरा सवाल है, मसनवी निगार ने शाम का नक्शा किस तरह पेश किया है? मसनवी निगार मतलब इस मसनवी का जो मसनवी निगार है, लिखने वाला है, शाम का नक्शा किस तरह पेश किया है? तो शाम का नक्शा इसी तरह पेश किया है कि शाम होता है, बादल छा जाता है आसमान में, बारिश होने के बाद फिर से आसमान साफ़ होता है, और जब Shauq Lakhnavi जाते हैं छत पर घूमने टहलने के लिए, तो उनकी नज़रें चार होती है उस सौदागर की लड़की से, ठीक है। वो देखते देखते शाम हो जाता है और और भी शाम हो जाता है, और जब उस लड़की की नौकरानी आती है और उसको बोलती है कि अम्मा जान बुला रही है, और फिर वो लड़की चली जाती है, हो गया ख़त्म कहानी। चार नंबर सवाल है, मसनवी निगार ने सौदागर की लड़की की आंखों की मिसाल किससे दी है? मतलब ये जो आप लोगों का मसनवी Zahre ishq, इसके मसनवी निगार Shauq Lakhnavi, इस मसनवी में सौदागर की लड़की की आंखों का मिसाल किससे दिए हैं? तो वो है चश्मे गज़ाल, यानी कि हिरण की आंखों से मतलब उस लड़की का मिसाल दिए हैं कि हिरण की आंखों की तरह उसका आँख है, ठीक है। तो आप लोग कैसे लिखेंगे? मसनवी निगार ने सौदागर की लड़की की आंखों का मिसाल चश्मे गज़ाल से दिया है, ठीक है। पाँच नंबर सवाल है, मसनवी का खुलासा बयान कीजिए। masnawi kise kahte hain, उसका खुलासा आप लोगों को बयान करना है, ठीक है। अब बात आती है तवील सवालात की, यानी कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न की। सबसे पहला सवाल है, मिर्ज़ा Shauq Lakhnavi की हालात मुख्तसरन बयान कीजिए, ठीक है। इसमें आप लोगों को मिर्ज़ा Shauq Lakhnavi के बारे में, हालात और ज़िंदगी के बारे में आप लोगों को बताना है, ठीक है। दूसरा सवाल है, मिर्ज़ा Shauq Lakhnavi की मसनवी निगारी पर चंद सतरें लिखिए। मिर्ज़ा Shauq Lakhnavi कैसे वो अपना मसनवी लिखा करते थे, फेमस हो गए, मसनवी निगारी में ही वो फेमस हुए, तो वो कैसे अपने मसनवी को लिखा करते थे आप लोगों को बताना है, ठीक है। तीसरा सवाल है इस्म की तारीफ़ मा मिसाल कीजिए। लीजिए, ये आप लोगों का उर्दू ग्रामर का टॉपिक है जो मैं ऑलरेडी इस्म पढ़ा चुकी हूँ उर्दू ग्रामर में, आप लोग वहाँ से जाकर देख सकते हैं, इसी चैनल के प्लेलिस्ट में है, उर्दू ग्रामर के प्लेलिस्ट से सेव। चार नंबर और लास्ट सवाल है ज़िद बताइए, मतलब उल्टा बताना है आप लोगों को, ये भी उर्दू ग्रामर का ही टॉपिक है। गरीब का उल्टा अमीर, हुसैन का, अर्ज़ का, इज़्ज़त का, आला का, ये आप लोगों को खुद से लिखना है। बहुत सिंपल सिंपल लफ्ज़ दिया है, इसका उल्टा लिख देना है, ठीक है। और इसी के साथ आप लोगों का चैप्टर नंबर 24 कंप्लीट होता है। अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग चैप्टर नंबर 25 को स्टार्ट करेंगे और उसको भी और भी बेहतर तरीके से कंप्लीट करेंगे। यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं, ले लीजिए फटाफट। तो यहाँ तक समझ में आ गया। इस चैप्टर से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर तो बनता है, लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने पड़ोसियों के पास, अपने दोस्तों के पास, और हाँ चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।